26 नवंबर है जब दिल्ली में मेडम का राज चलता था रिमोट कंट्रोल से चलता था जब महराष्ट में कॉंग्रेश की सरकार थी महराष्ट में भी कॉंग्रेश की सरकार दिल्ली में भी कॉंग्रेश की सरकार और ये चब्वीस ग्यारा मुंबई में आतंकबादियों ने हमला करके हमारे अनेक देश के नागरिकों को देश के जमानों को आतंकबादियों ने गोलियों से भून दिया था भाईयों भेनों उस आतंकबाद की भीचन गटना को आज दस साल हो रहे हैं और मुझे बराब याद है कि जब मुंबई में आतंकबाद की गटना गटी थी उस समय राजस्तान में चुनावा भियान चल रहा था अगर उस समय इस देश में से कोई भी उस आतंकबाद की घटना की आलोचना भी अगर करता था निर्दोष लोगों को मार दिया इतना भी बोलता था तो ये राजदर्बारी ऐसे उचल पड़ते थे ऐसे उचल पड़ते थे कि बोलने वाले के मुँपर ताले लगा देते थे और करते कहते थे क्या मुझे बड़ा बरियाद है वो कहते थे ये तो युद्ध है युद्ध पाकिस्तान ने हिंदुस्तान पर युद्ध बोला है और ये लोग राजनिती कर रहे हैं इस समय दिल्ली सरकार के हो उसके हाथ मजबूत करने चाहिए आतंकबाद के नाम पर राजनिती नहीं करनी चाहिए ये बड़े बड़े उपदेश दे रहे थे और उनके राग दरबारी बड़े गाजे बाजे के साथ कॉंग्रेस की लिखी हुई कथा पढ़ते रहते थे लिखते रहते थे मैं उन राग दरबारियों से पूछना चाहता हूं मैं उन कॉंग्रेस पार्टी को पूछना चाहता हूं कि दस साल पहले 26 नवेंबर को आतंकबाद की इतनी बड़ी भेंग कर गटना गटी सारी दुनिया हिल गई थी और कॉंग्रेस उसमें से चुनाव जीतने के खेल खेल रही थी वही कॉंग्रेस उस समय देश भक्ती के पाठ पढ़ाती थी लेकिन जब मेरे देश की सेना ने पाकिस्तान को उसके घर में जाकर के सर्जिकल स्ट्राइक किया आतंगवादियों का हिसाब चुकता कर दिया और एक अख़बार ने तो लिखा था वहाँ के नागरिकों को पूछ करके उसने लिखा था कि ट्रके भर भर करके लाशे ले जानी पड़ रही है जब देश की सेना ने इतना बड़ा पनाक्रम किया दुश्वन को जाकर के उसके घर में मारा हर हिंदुस्तानी को गर्व हुआ था कि नहीं हुआ था ये देश्वक्ति की मिसाल थे की नहीं ये वीर्थी की विशाल थीक नहीं ये शौर यप पनाक्रम की गाता थीक नहीं लेकिन ऐसे समाएं कि कॉंग्रेस ने सवाल उठाया कि वीडियो दिखाओ वीडियो सर्जिकल स्ट्राइक हुआ कि नहीं हुआ क्या देश का सेना का जवान मौत को मुठी में लेकर के निकलता है चाहाथ में कैमेरा लेकर